हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां मैं आज आपको बताने वाली हूं अंग्रेजी विषय यानी इंग्लिश विषय का सारा आंसर। मैं आपको इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर पच्चीस तक सारे आंसर आपको मैं बताऊंगी। वन से लेके पच्चीस तक के जितने आंसर्स हैं मैं सारे आंसर्स आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आंसर है वो वन का है आपका टेन जुलाई नाइनटीन फोर्टी नाइन, ये आपका फर्स्ट का आंसर है। नेक्स्ट का आंसर है आपका C both of them. Third का आंसर है सी तमिलनाडु। फोर्थ का है डी जॉनसन। फिफ्थ का है विंसेंट चार्ल्स। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस LMH Education पे आपको सारे वीडियोस मिलेंगे और पूरे फुल सॉल्यूशन मिलेंगे आपको। इस वीडियो में भी मैं आपको अंग्रेजी विषय का सारा एक से लेके पच्चीस तक का सारा सॉल्यूशन आपको बताने वाली हूँ। आपको कहीं और जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको इस वीडियो पे पूरा आंसर मिलेगा और सारे आंसर्स हंड्रेड परसेंट आपको सही मिलेंगे, कोई भी आंसर आपको गलत नहीं मिलेगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है हर यंगर सिस्टर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट जिसका आंसर है बी जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है आपका नाइन नंबर जिसका है answer D Sulekha. Question number ten है इसका है नुम्बरदार। क्वेश्चन नंबर इलेवन है इसका है वाटर। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। इसमें आपको सिर्फ दस का ही आंसर देना है, दस ही क्वेश्चन का। तो इस तरह से आपका दस क्वेश्चन यहाँ पे हो गया और क्वेश्चन नंबर वन भी आपका कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों आपको बता दें कि आप किसी और या कहीं और जाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको इस चैनल पे जितने वीडियोस आएंगे उसमें आपको पूरे पूरे आंसर्स मिल जाएंगे, तो आपको कहीं भी और जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बने रहिए इस चैनल के साथ। और हाँ दोस्तों, आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और बाकी जो भी वीडियोस हैं, जो भी क्वेश्चन हैं उसके आंसर आपको इस चैनल पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, पूरे हंड्रेड परसेंट सही होंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों, तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन का बी पार्ट में। क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट हो गया। इसमें आपको दो ही क्वेश्चन के आंसर करने हैं, जिसका फर्स्ट का आंसर है सी फ्री टाइम और सेकंड का आंसर है ए रविन्द्रनाथ टैगोर। ये दो आंसर्स हैं आपके। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर वन का बी कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर वन का सी, जिसका फर्स्ट का आंसर है सी हु, सेकंड का आंसर है ए इज, थर्ड का आंसर है सी कैन, फोर्थ का आंसर है ए ए, फिफ्थ का आंसर है डी बिटवीन।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर है बी इन। नेक्स्ट है 7 का ए फॉर, क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर है बी एट। तो दोस्तों आप मेरे चैनल होपफुली अभी तक आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे, अगर नहीं किए हैं तो ज़रूर से आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि लाइक सिर्फ आपको 1 सेकंड लगेगा लाइक बटन दबाने, तो आप ज़रूर एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपको सारे जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं सबके सही आंसर, 100% सही आंसर आपको इसी चैनल पे मिलेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है आपका क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 1 का ए, क्वेश्चन नंबर 1 का बी और क्वेश्चन नंबर 1 का सी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। When Gavaskar was born, his uncle noticed a hole on his left ear lobe. When he came to see the baby again, he realized the baby did not have a hole on his earlobe. Immediately, the baby was searched and found near a fisherwoman. Thus, uncle's keen observation helped Gavaskar in retaining his identity. तो ये है आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 2 का। अगर आपको कोई भी स्पेलिंग पढ़ने में अगर थोड़ी भी दिक्कत हो रही है तो आप प्लीज़ कमेंट में मेंशन जरूर करें, मैं आपको अच्छे से बता दूंगी कि क्या इसका स्पेलिंग है जहाँ भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये रहा आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 2 का। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए ये आपका है क्वेश्चन नंबर 3 का answer. In this story the writer's grandfather lead a very carefree and happy life when he was a small boy. During his own childhood, the grandfather would place the fruits like guavas or mangoes from his orchard. तो ये जो आंसर है अब क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है। तो वहाँ पे पिछले वीडियो में मैंने पिछले ये मैं बता दिया मैंने क्वेश्चन नंबर 1 का ए, बी, सी और क्वेश्चन नंबर 2 भी मैंने बता दिया। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर। चलिए आप बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ, जहाँ आपको एडवांटेज बताना है विंड एनर्जी यूज़ करने का। तो एडवांटेज ऑफ विंड एनर्जी है, advantages of using wind energy are, तो फर्स्ट है wind power is cost effective. Next है आपका it is a clean fuel source. Next है it is a domestic source of energy. Fourth number है आपका wind turbines can be built on existing farms और रेंचेस। तो ये रहा आपका चारों एडवांटेज, आप इसको लिख लें। ये एडवांटेज है यूजिंग विंड एनर्जी का। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। Evans was a young clever prisoner. He was heading towards the Golden Lion in the middle of clipping Norton after successfully escaping from the jail. तो ये रहा आंसर आपका क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और एक लाइक भी जरूर प्रेस कर दें, लाइक बटन, और बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर दें ताकि जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए आप बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6. The intruder came to Gerard's house because he wanted to kill him and take his identity because he was Gerard's look alike. तो ये है आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 6 का। अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 है आपका, Baldev carried with him a steel axe to protect himself from the wild animals lurking around in the dark near the tunnel. It was made by his father. तो ये है आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर है आपका। और ये क्वेश्चन नंबर 6 भी हो गया, क्वेश्चन नंबर 7 भी हो गया। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 8 का answer. Aradhana's heart was broken because she was told that she was an adopted child. ये रहा आंसर आपका क्वेश्चन नंबर 8 का। नाउ क्वेश्चन नंबर 9। 9 में आपको दो रीजंस लिखने हैं। तो आपका जो फर्स्ट रीज़न है वो ये है कि India was saved by her ability to adapt to the great changes and influences that came in India. And the second है India never forgot her past glories and traditions. तो ये रहा आपका दो पॉइंट जो आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर 9 में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 है आपका, when Sulekha was 10 months old she fell down from the cot on her head. Some parts of her brain was damaged. That was why she remained a backward child and came to be called as Bholi. तो ये रहा आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर है। दोस्तों आप बिल्कुल भी चिंता नहीं करें, इस वीडियो में मैं आपको पूरे आंसर्स बताऊंगी। क्वेश्चन नंबर 1 से लेके आपको क्वेश्चन नंबर 25 तक जितने भी आंसर्स हैं वो सारे आंसर्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लें और आपको कहीं और जाने की भी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इस चैनल पे आपको सारे आंसर्स मिलेंगे और पूरे आंसर्स मिलेंगे, बिल्कुल 100% करेक्ट आंसर्स मिलेंगे। तो चलिए अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। If Nand Kaka had not noticed the hole on his ear, he would have grown up to be an obscure fisherman toiling somewhere along the west coast. तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। Poet means to say that in a truly independent and free country, knowledge should be open to all. Everyone should have free access to knowledge. तो ये रहा आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर है। अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। The poet was not able to read the books because the poet was too small to read books at that time. तो ये रहा आंसर आपका क्वेश्चन नंबर 13 का। अब आ जाइए हम क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ चलते हैं, जिसमें फर्स्ट है Gavaskar did not break his mother's nose. ये फर्स्ट का आंसर है। और सेक-, सेकंड में इसको नहीं करना है। थर्ड वाला जो है वो ये है कि do boys like playing. Question number 14 में 3 क्वेश्चन है, जिसमें से कि आपको 2 क्वेश्चन करने हैं। तो यहाँ मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 बता दिया, क्वेश्चन नंबर 3 बता दिया, टोटल 2 क्वेश्चन आपके हो गए। बस इतना ही आपको करना है।
चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह है आंसर क्वेश्चन नंबर 15 का, जो फर्स्ट है teacher said that the earth moves around the sun. Next है आपका lion was seen by me and third है आपका ऑल। ये तीन आंसर हो गए आपके क्वेश्चन नंबर 15 के। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 का फर्स्ट का आंसर है आपका एवरी। इसमें आपको डिटरमाइनर्स को अंडरलाइन करना है, तो या तो आप पूरा सेंटेंस लिख के अंडरलाइन कर सकते हैं या फिर सिर्फ एवरी लिख के इसको अंडरलाइन कर दीजिएगा तो भी चलेगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है आपका second number, the Mahanadi is bigger than all other rivers in Chhattisgarh. ये रहा आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 16 का 2 का। नेक्स्ट है आपका third, Sita is beautiful as well as intelligent girl. तो ये रहा आपका थर्ड का आंसर। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 17, इसका फर्स्ट का आंसर है if it rains I will not come. ये रहा फर्स्ट का आंसर। सेकेंड है आपका she so weak that she can not walk. ये सेकेंड का आंसर है, ये क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर है। और थर्ड है his car starts with difficulty. तो ये तीन आंसर्स आपके हो गए क्वेश्चन नंबर 17 के। अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। और दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको सारे वीडियोस मिलेंगे, सारे आंसर्स मिलेंगे जो कि 100% करेक्ट होंगे, तो आपको कहीं और जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 20। इसका जो एसे का पार्ट है और जो लेटर है, जो एप्लीकेशंस लिखना है, वो मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। आप चिंता बिल्कुल भी नहीं कीजिए। इसमें क्वेश्चन 1 से लेके क्वेश्चन 25 तक के जितने आंसर है सारा आपको एक ही वीडियो में मिल जाएगा। आपको कोई भी पार्ट देखने की ज़रूरत नहीं है, ना दूसरे पार्ट में आएगा, एक ही पार्ट में आपको सारे वीडियोस मिलेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 का फर्स्ट का आंसर है it was good after losing eyesight because there was nothing to look back to and nothing to miss. ये रहा आंसर आपका क्वेश्चन नंबर 20 का फर्स्ट का। सेकेंड है he became blind in November 1937, there were they were living in Gujarat, वो लोग गुजरात में रह रहे थे। नेक्स्ट है आपका third number, they got cottage on the canal bank, the surroundings was quiet and peaceful. ये रहा आपका थर्ड का आंसर। फोर्थ का आंसर है my son will not be not a beggar be. ये आपका चैप्टर भी है और यही इसका हेडिंग भी होगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 20 जो है ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ क्वेश्चन नंबर 18 और 19 छूटा हुआ है जो कि एसे है और लेटर है। तो एसे और लेटर मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको एक ही वीडियो में ही मिलेंगे, आपको कोई भी नेक्स्ट पार्ट में जाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको इसी पार्ट में सारे वीडियोस मिल जाएंगे, सारे आंसर्स मिल जाएंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ।
ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 21 का फर्स्ट का answer. Stress is a mental tension और anxiety which is caused by the work at hand. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 1। नेक्स्ट है आपका answer 2, student comes under the stress because of parental pressure और because of pressure from peer groups और due to the perceived importance of the subject itself. तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। अब आ जाइए question number 3, stress leads to inefficiency, loss of interest and above all to a total breakdown physical, mental, emotional and moral. ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। ये जो आपका है ये 4 का आंसर है, जिसका टाइटल है causes and effects of stress. और एक अपोजिट आपको पूछा गया है इन्फीरियरिटी का, तो इन्फीरियरिटी का होगा superiority, S U P E R I O R I T Y, ये सुपेरिटी है। तो दोस्तों आप देख ही रहे हैं, आपको सारे क्वेश्चंस का आंसर बता दिए जा रहे हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएँ ताकि आप कोई भी वीडियो को मिस बिल्कुल भी नहीं करें। तो चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये सारे क्वेश्चंस आपके हो गए हैं, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 22 का first, conversation takes place between Krishna Roy, Air India assistant and Keshav Kalsi. ये दोनों के बीच में कन्वर्सेशन हो रही है। नेक्स्ट है आपका 2 number, Keshav Kalsi called the Air India call centre to change the ticket for a flight to Tokyo. वो पहले 6 अगस्त को जाना, जाना चाहिए था उसको, लेकिन अब वो अपना डेट जो है वो चेंज करना चाहता था, इसलिए वो एयर इंडिया को कॉल किया था केशव कालसी। नेक्स्ट है आपका third number, Keshav Kalsi wants to go to Tokyo. वो कहाँ जाना चाहता था? टोक्यो जाना चाहता था। नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर, फोर्थ में दो क्वेश्चन है, तो जो और वाला है वो इसका आंसर यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ। तो इसका आंसर है yes, Keshav wants to change the departure date because he want to be in Tokyo on August 6, so he want to fly the day before. वो एक दिन पहले वहाँ पे जाना चाहता था क्योंकि वो 6 अगस्त को पूरा वो टोक्यो में बिताना चाहता था, इसलिए वो चाहता था कि एक दिन पहले ही वो वहाँ पे फ्लाइट से पहुँच जाए, इसलिए वो अपना जो है एयर इंडिया असिस्टेंट को कॉल किया था ताकि उसका टिकट जो है वो कैंसिल करके चेंज करके 5 अगस्त को हो जाए। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 22 जो है वो हो चुका है। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 का फर्स्ट है आपका यंग, सेकंड है विलेज, थर्ड है एजुकेशन, फोर्थ है टी, फिफ्थ का आंसर है इन्फेक्शन, सिक्स का आंसर है मेडिकल, सेवेंथ का आंसर है इंट्रामस्कुलर, एट का आंसर है ट्रीटमेंट। तो ये सारे आंसर्स हैं आपके क्वेश्चन नंबर 23 के। दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर इस वीडियो इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ये है आपका क्वेश्चन नंबर 24 जिसमें आपको प्रिसाइज राइटिंग लिखनी है। तो इसका जो हेडिंग होगा ये होगा television doing more harm than good, ये इसका हेडिंग है। अब इसका प्रिसाइज राइटिंग में आप ये लिख सकते हैं कि today people rushes home and quickly get ready for the TV programs. They do not read books और visit friends और have hobbies. They watch violence on the screen and are deeply affected by it. The children are the worst sufferers. TV should be banned in India because it is doing more harm than good. तो ये हो गया आपका प्रिसाइज राइटिंग जिसका हेडिंग है television doing more harm than good. तो ये आंसर्स आपके हो गए। चलिए अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप ये आंसर्स को पूरा लिख लीजिएगा, ये आंसर्स बिल्कुल सही है, 100% करेक्ट है। तो चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 25 जिसमें कि आपको चार क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं, जिसमें पहले आपको एरर बताना और फिर उसको करेक्ट करके सेंटेंस बताना है। तो इसमें जो पहला है वो मैंने 2 नंबर बनाया, तो 2 नंबर का एरर जो है वो पोएम्स है, जिसको करेक्ट करके आपको पोएम लिखना है। तो करेक्ट सेंटेंस है आपका this poem is written by Rabindranath Tagore, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। थर्ड है आपका एरर जो है, एरर है ऑन, इसको आप करेक्ट करके इसको ठीक कर लीजिएगा। I would like to know this, इसका ये 2 जो है ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 4, एरर है इसका डज, और जो करेक्ट सेंटेंस है वो होगा वेयर डू यू लिव, तो ये आपका करेक्ट सेंटेंस है, डज की जगह आपका डू होगा। और नेक्स्ट है 6 नंबर, एरर जो है वो हेल्प्स है, हेल्प्स नहीं होगा, हेल्प्स की जगह हेल्प होगा, hobbies help to reduce stress, तो ये हो गया आपका आंसर क्वेश्चन नंबर 25 का। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर, जिस पे आपको ऐसे लिखना है कोई भी एक टॉपिक पे। तो यहाँ पे मैंने जो आपको बता रही हूँ वो मैं बता रही हूँ आपको क्वेश्चन, ये 2 नंबर जो है if I were the prime minister, ये उसके आंसर्स हैं। तो India being a democratic country holds a very important position in the world. In fact she is the largest democracy in the world. It is but natural that every citizen can hope of becoming the prime minister of the country. I also, also hope to succeed in that position one day if it happens to outshine other students in studies and then manage to have numerous admirers who will elect me a member of parliament. I shall try my best to become very popular among the elected members so that they could elect me their leader. As a matter of fact, the Prime Minister is the real ruler of the country and he is responsible only to the elected body, the Lok Sabha, whosoever is the Prime Minister. He wields the power to rule the nation.
आगे है आपका my first task after becoming the prime minister will be to choose the best ministers for my cabinet. I will further ensure that technically sound young man should also find a place in the, uh, cabinet so that the expertise is used for the betterment of the country. Then I will see that all the big mills be nationalized so that the profit earned through laborers' hard work should not go to the capitalist alone. The workers must go and get their due share. I will ensure that only expert persons should head those industries, even if they are not a government employee. Foreign dependence would be minimized as far as possible. That step would also ensure security to the nation. दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, LMH Education को। यहीं पर आपको सारे वीडियोस मिलेंगे और सारे आंसर्स मिलेंगे। That step would also ensure security to the nation. Special steps will be taken in the agriculture sector. Research centers will be established to get the best seeds to boost production. All facilities would be provided to the farmers. The educational system will be totally changed. The students, after getting their basic education up to class 10, would be given vocational training besides academic. All the courses will be job oriented. Corruption in any form will be dealt with in the strictest manner and corrupt persons will be awarded deterrent punishment. I know that ruling a nation is not easy job. It cannot be done without the active support of the people. I shall try my best to educate the people in order to eradicate all types of social evils. A strong sense of patriotism has to be inculcated in citizens' mind. I shall take appropriate steps to revive our national pride in India. Only then can make progress. तो ये आपका जो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर था वो आपका 18 का आंसर ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ, जहाँ पे आपको एप्लीकेशन लिखना है स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट के लिए। तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है पहले टू द प्रिंसिपल, आप स्कूल का नाम लिख लें और यहाँ पे आप एड्रेस लिख दें और सब्जेक्ट में आपको लिखना है application for the school leaving certificate. नीचे आपको लिखना है रिस्पेक्टिव मैडम, अगर सर है तो सर मैडम आप ऑब्लिक करके भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको आगे लिखना है I am Muskan Gupta, student of twelve C of your school. यहाँ पे आप अपना मुस्कान गुप्ता की जगह आप अपना नेम लिख दें। यहाँ पे अपना सेक्शन चेंज कर लें। With all due respect, I would like to bring to light that I have been a student of an institution since 6th standard and I will never forget how much this school has given me. I would also like to tell you that the nature of my father's job is not static.
As he is an army personnel, his transfer is due and we will be leaving town by 2nd of next month. Hereby I request you to grant me grant my school leaving certificate so that I can initiate my further admissions. I will be highly grateful. Thank you. Yours truly, Muskan Gupta. यहाँ पे अपना नाम लिख लें और यहाँ पे अपना एड्रेस लिख लें, यहाँ पे डेट डाल दें। जिस तरह से जो आपका एप्लीकेशन है वो भी कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस वीडियो में और इस चैनल के थ्रू मैंने आपको सारे जितने भी क्वेश्चंस के आंसर्स हैं इंग्लिश के वो मैंने आपको सारे बता दिए हैं, तो वो आप ज़रूर से देख लें। सारे क्वेश्चंस जो हैं वो सारे सही हैं 100%। तो मैंने क्वेश्चन 1 से लेके क्वेश्चन 25 तक जितने भी आंसर्स थे वो सारे मैंने आपको बता दिए। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें, और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का चाहिए आंसर तो आंसर को भी ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल LMH Education को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वाचिंग। और मैं इस वीडियो को अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को हिट ज़रूर करें ताकि आपको जो भी वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। थैंक यू। और आप कम्युनिटी पोस्ट भी ज़रूर से चेक करते रहें ताकि कोई भी अपडेट आपके पास तुरंत से मिल जाए। तो थैंक यू। आपको होपफुली आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल गए होंगे। और मैं फिर से रिपीट करती हूँ, अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप ज़रूर से कमेंट सेक्शन में ज़रूर से पूछें, मैं आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दूँगी। सो, इस वीडियो में आपका सारा क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 25 तक के जितने भी आंसर्स थे वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। आपको कहीं भी जाओ जाने की ज़रूरत नहीं है और ना इसका कोई आपको पार्ट देखने की ज़रूरत है। इस पार्ट में आपको सारे आंसर्स दिए गए हैं। तो थैंक you, thanks for watching.